नमस्कार, स्वागत है आपका Self Steady के चैनल में और आज हम अपने इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं कि प्रथम सूचना रिपोर्ट यानि FIR, First Information Report क्या होती है अगर आप पुलिस में जाते हैं, मतलब FIR दर्ज करवाने, अगर पुलिस ने FIR दर्ज नहीं की तो आपके पास क्या rights हैं, आप कहां जा सकते हैं, इन तमाम सवालों के जवाब हैं आपको इस वीडियो मिलेंगे साथ इसाथ, आपने movies में देखा हैं कि पुलिस वाले आते हैं, किसी भी इनसान को मारते हुए, पकड़ ऐसे मारते हुए, लेके चले जाते हैं तो क्या actual में वैसा होता हैं, यह सारी movies में होती हैं, लेकिन actual में कुछ अलगी हैं, तो उन सारे चीजों की जवाब आपको इस वीडियो मिलेंगे क्या पुलिस बिना वारेंट के गिरिफतार कर सकती हैं, एक हमारे दिमाग में ऐसा मित रहता है कि हरे आपुलिस आएगी वो तो पकड़ के लेके चली जाएगी, उसको वारेंट की जूरत है या नहीं है, तो यह भी आपको आज पता चल जाएगा अचा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, पीडियो जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी, टेलिग्राम में एक लिंक दिया मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, तो नमबर वन बात तो यह हो गई, अब आते हैं कि F.I.R. क्या होती है, देखे F.I.R. क्या है, प्रतम सुचना रिपोर्ट, हिंदी में तो इसका मतलब पूरा मीनिंग यह हो गया, इंग्लिश में इसको कहते हैं, फर्स्ट इंफोर्मेशन रिपोर्ट, शोर्ट फॉर्म मे एक संगय अपराद होता है, एक गैर संगय अपराद होता है, अभी मैं इन चीजों की भी बातें जो है, वो आपको इसी वीडियो के अंदर बता दूँगा, बट अभी समझ लो कि गैर संगय और संगय दो तरीके के अपराद होते हैं, अभी यहां पर बात हो रही है, संगय इसको सबसे पहले पहुँचना ठीक है इसलिए इसको परथम सूचना रिपोर्ट कहा जाता है यानि फर्स्ट इन्फोर्मिशन रिपोर्ट कहा जाता है आम तोर पर संग्य अपराद के शिकार व्यक्ति द्वारा या तो खुद उसके खिलाव कुछ अपराद हुआ है जो संग्य अपराद की कैटिगरी में आता है तो वो खुद जाके परसनली जाके पुलिस स्टेशन में शिकायत कर सकता है या फिर उसके बिहाव पे उसके रिष्टेदार, उसके दोस्त या फिर उसके कोई चाहने वाला जाकर पुलिस को संग्य अपराद के बारे में शिकायत दर्ज करा सकता है और ये जो संग्य अपराद है इसके खिलाव जो है वो आप पुलिस के पास जाते हैं तो वो उसको आप मोखिक पे या लिखित रूप से किसी भी रूप में आप उसको दे सकते हैं अब एक important information देखें F.I.R. जो शब्द है भारतिय दंड सहिंता यानि Indian Penal Code और Code of Criminal Procedure अपरादिक प्रक्रिया सहिंता 1973 इन दोनों में से कहीं पर भी किसी भी अन्य कानून में CRPC की धारा 154 काफी important है CRPC की धारा 154 के तहट दर्ज की गई जो जानकारी होती है उसे ही F.I.R. के रूप में जाना जाएगा ऐसा कहा गया है clear अब बात करते हैं कि F.I.R. के जो तीन important elements होते हैं उनके बारे में first element यह है कि जानकारी एक संग्यापराद से संबंदित होनी चाहिए यानि cognitiable offense होना चाहिए दूसरी बात यह है कि जो cognitiable offense है इसके बारे में जानकारी दी जा रही है तो सूचना जो है लिखित या मोखिक रूप में थाने के परमुक यानि जो थाने का station in charge होता है पूरी station in charge होता है उनको दी जानी चाहिए तीसरी बात यह है कि जो सूचना देने वाले हैं उनके द्वारा यह लिखा और अस्ताक्षित उनके द्वारा sign किया जाना चाहिए और जब यह हो जाएगा कि पुलिस मामले की जाँच करेगी अब जाँच करेगी वो गवाहों के बयान कोई कठा करेगी evidence कठा करेगी scientific material का use करेगी उनके द्वारा जो है वो evidence कठा करके अब यहाँ पर क्याएग पुलिस कानून के अनुसार जो है वो कथित व्यक्ति को यह चीज़ें हुई है तो तब जाके एक charge sheet file की जाती है समझना F.I.R. का अलग है आपने जाके एक cognitiable offense है उसमें अगर आपने cognitiable offense के अंदर वो चीज़ें आती है F.I.R. दर्ज हो गई F.I.R. दर्ज होने के बाद पुलिस ने जांच बिठाई जांच बिठाने के बाद evidence कटे के evidence कटे होगने के बाद पुलिस को लगा कि हाँ अब यह जो है परयाप सबूत है जो चीज़ें कही गई है वो actual में हुई है तब जाके एक charge sheet of file होती है clear हुआ यहाँ पर अगर कोई सबूत नहीं मिला अगर कोई सबूत नहीं मिला तो एक final report mention की जाती है कि भई कोई भी evidence नहीं मिला और यह जो है वो court के अंदर submit की जाती है इसको fill किया जाते है मतलब कि submit कर दिया जाते है court के अंदर एक तो यह चीज़ हो गया दूसरी बात भई शिकायत करता ने बात बोली कि मेरे साथ यह अपराद हुआ और actual में अपराद नहीं हुआ था तो एक cancellation report फाइल की जाती है court के अंदर नमबर तो होगी तीसरी बात यह है कि भई जो व्यक्ति था उसने भई शिकायत की अगर वो अपराद ही नहीं मिला तो पुलिस वहां पर क्या करेगी एक untraced report जो है वो फाइल करेगी court के अंदर अब court के अंदर suppose पुलिस ने अपनी report फाइल कर दी पुलिस ने अपने evidence दे दिये चारशीट फाइल कर दी और court ने जब उसको देखा तो court को लगा कि नहीं अभी इसके अंदर कुछ कमी है तो एक काम करिए ये जो है वो आदेश फिर से दे देगी पुलिस को कि आप दुबारा से जांच करके आईए तो समझ में आया है कि F.I.R. दर्ज होने के बाद क्या होती है अगर वो वक्ती नहीं मिल रहा है जिसने अपराद किया है तो एक अंट्रेस्ट रिपोर्ट फाईल दर्ज की जाती है अगर अपराद हुआ ही नहीं है तो एक रद्धी करण अब बात करें कि F.I.R. दर्ज करने सा अगर इंकार कर दिया जाए तो क्या होता है तो दो चीजे हैं आपके अगर इंकार कर दिया जाता है FIR दर्ज करने से तो एक आती है CRPC की धारा 154 का close team और एक आता है 156 का close team तो दो चीजे हैं पहला बढ़ते हैं कि CRPC की धारा 154 का close team के तर्ज यदि किसी व्यक्ति कोई थाने में जाता है और थाने का जो परमुक है वो F.I.R. दर्ज करने से मना कर देता है तब क्या होगा तब जो व्यक्ति है तो वो संबंदित पुलिस अधिक्षक यानि DCP के पास जाके वो शिकायत कर सकता है अब जो DCP है वो इस बात से अगर होते हैं कि जो जानकारी दी गई है इस शिकायत करता के द्वारा वो एक संगय अपराद का खुलासा करते हैं मतलब कि उसके अंदर जो जानकारी दी जारी है शिकायत करता के द्वारा कि वो एक कोगनिशियबल अपराद है और ये अगर इस बात से संतूष्ट अपने आपक की गई F.I.R. जो पीडित व्यक्ति है वो संबंदित न्याले के सामने जाके CRPC की धारा 156 के close 3 के तहट अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं अब न्याले अगर इस बात से संतुष ठोपाते हैं कि या कोट इस बात से अगर satisfy हो पाते हैं कि जो शिकायत है वो एक संगय अपराद है एक cognitiable offense है तो वो पुलिस को order देगी कि हाँ आप जो है वो जांच करिए कारवाई करिए यहां पर investigation करिए तो दो चीजी होगी आपके सामने अगर पुलिस जो है वो शिकायत FIR दर्ज करने से अगर मना करती है तो 154 CRPC की धारा 154 का close 3 और CRPC की धारा 156 का close 3 यह आपके बहुत जादा important है अब आगे चलते हैं कि एक होती है जीरो FIR क्या होती है तीकि जीरो FIR एक ऐसी FIR होती है जब समझे है यहां पर यह एक area है और इस area में माल लेते हैं कि यह एक police station है इस area को संभालने वाला अब यहां पर एक और दूसरा area बना लेते हैं माल लेते हैं कि यहां पर एक और area हो गया और इस area में यह police station हो गया clear तो दोनों के अपने अपनी area अलग होते हैं jurisdiction अलग-अलग होते हैं पुलिस टेशन के, अब सुपोज करिए कि यहाँ पर कोई अपराद होता है और वो उस अपराद की रिपोर्ट जो है, वो इस थाने में की जाती है, उस अपराद की रिपोर्ट जो मैं कहें कि इस थाने में कर दी जाती है या फिर यहां पर जो है वो एक तरीके के जब F.I.R. यह दर्ज कर लेते हैं तो यहां यह जब F.I.R. दर्ज करते हैं तो वो उस संबंदित शेत्र के पुलिस स्टेशन में यह रिपोर्ट फिर से बेज़ते हैं कि आपके शेत्र में यह शिकायत आई है पुलिस स्टेशन को किसी अन्य पुलिस स्टेशन के अधिकार शेत्र में किये गए कतित अपराद के विशे में शिकायत प्राप्त होती है तो वह प्राथमिक यानि F.I.R. दर्ज करता है और फिर आगे जाच के लिए उसे संबंदित पुलिस स्टेशन में स्थानांति त्यानि ट्रांसफर कर देता है और इस परकार की जो F.I.R. होती है इसी को G.F.I.R. का जाता है और जब ये G.F.I.R. मतलब जाती है यहां पर उसके शित्र में आता है पुलिस स्टेशन तो जब जाती है तो वहाँ पर क्या होते है कि एक दुबारा से एक नई F.I.R. यहाँ पर दरज की जाती है और फिर उसके बाद जांच शुरू कर दी जाती है तो अब यह सीजें से मुझे लगते हैं कि आपको समझ में आ गई होगी अब दो चीजें बची हैं एक तो संग्यापराद बचा है और एक गैर संग्यापराद बचा है यह क्या होते हैं अब बात करते हैं अभी तक आपको एक बात का जवाब नहीं मिलाओगा कि क्या पुलीस बिना वरेंट के गिरफतार कर सकती है या नहीं कर सकती है देगिए 2 अपराद होते हैं एक होता है संग्य अपराद एक होता है गैर संग्य अपराद अगर रिपोर्ट जो है या फिर कहीं एफ़ाइर जब वो संग्य अपराद के according दर्ज की गई है तो पुलिस बिना वारेंट के गिरफतार कर सकती है बिल्कुल देखे, संगया पराद कौन-कौन से होते हैं रेप हो गया, मर्डर हो गया तो ये बहुत जादा एक हीनियस क्राइम होते हैं तो इसके अंदर पुलिस जो है, इसको कोई भी ओर्डर की जूरत नहीं पड़ती है, वोरेंट की तो वो जाकर सीधा गिरफतार कर सकती है एक तो ये चीज, दूसरी चीज एक गैर संगया पराद वो होते हैं जिसके अंदर वरेंट की जूरत पड़ती है, मैजिस्टेट की जूरत पड़ती है वो कहते हैं कि हाँ वरेंट निकाल दिया गया है तब जाके वो है, गिरफतार किया जा सकते है तो संगया पराद आपको समझ में है गैर संगया पराद जैसे की तोड़ फोड होगी किसी के साथ लड़ाई होगी, किसी के साथ दोखादड़ी होगी तो वो गैर संगया पराद के अंदर आ जाते है तो गैर संगे अपराद के अंदर क्या होता है पुलिस अधिकारी को बिना वरेंट की गिरिफतार करने का अधिकार नहीं होता नियायले की अनुमती के बिना पुलिस अपराद की जाँच भी नहीं कर सकती है गैर संगे अपरादों को मामले में CRPC की धारा 155 के अधिकार दर्ज की जाती है अलग अलगी 154 अलग हो गया 155 अलग हो गया और 156 मैंने आप लोगों को अलग बताया था अब शिकायत करता आदेश के लिए नियायले का सहरा लेता है और अगर नयायले जो है फिर उसके बाद अगर संतूस होता है तो नयायले जो है पुलिस को शिकायत करता है कि शिकायत की जांच करने के आदेश देता है तो दो जीजें होती है संगे अपराद, गैर संगे अपराद अब बात करते हैं कि एक शिकायत होती है और एक F.I.R. होती है इन में क्या फरक होते हैं CRPC एक शिकायत यानि complaint को मोखिक रूप से या लिखित रूप से magistrate के सामने प्रस्तूत किया जाते हैं कि उसमें लिखा होते हैं कि ये वेक्ति जो है मुझे परिशान कर रहा है वो चाहें उसके जानने वाला हो सकता है या नहीं जानने वाला हो सकता है तो ये एक चीज होती है एक ट्रीके से आपने जाके magistrate को बोला कि भाई ये जो है मुझे को वेक्ति प्रिशान कर रहे हैं और ये बात सुन ली गए ये एक complaint होती है लेकिन F.I.R. एक दस्तावेज है जिसे पुलिस ने शिकायत के तक्तियों की पूश्टी के बाद त्यार किया है यानि F.I.R. में अपराद और कथित अपरादी का विवरण हो सकता है ये शिकायत अपने कोई complaint किया है और ऐसा परतीत होता है कि वो एक cognitiable offense के अंडर आता है तो C.R.P.C की धारा 154 के तहत F.I.R. दर्ज की जाएगी देखिए, cognitiable के लिए क्या है? 154 है लेकिन non-cognitiable यानि 114 के लिए क्या है? 155 है तो दोनों अलग-अलग होगी याँ पर के लिए तो अगर cognitiable मिला तो 154 के तहता F.I.R. दर्ज हो जाएगी तो ये पुलिस फिर क्या है? उसके बाद जाँच करना शुरू करतेगी यदि कोई अपराद नहीं हुआ है तो आपको मैंने जैसे बताए कि पुलिस द्वारा जहां जो है वो बंद कर दी जाती है तो ये था एक complete F.I.R. के बारे में आपके लिए एक वीडियो तो उमीद करता हूँ कि कहीं न कहीं यह आपकी knowledge को enhance करेगा आपको वो सारी चीज़ें जानने को मिली होगी जो आपको नहीं पताऊंगी संगय अपराद क्या होते हैं गयर संगय अपराद क्या होते हैं अगर F.I.R. दरज नहीं की तो आप कहां जा सकते हैं उमीद करता हूँ कि PDF वह आप लोगों को प्रोवाइड करवाए जाएगी description box में एक telegram का link दिया मिलेगा तो जाकर आप वहाँ से download कर सकते हैं तो बस आज के लिए इतना है था, thank you for watching this video